परिशान तो इमान टीवी चेश्टेंड हार्ड केर किलिक है एक बहतर समधान संपर्थ करे डॉक्टर अजाद अलम से सेंटर पॉइंट चक्या रोड सीवान अंदर की मजबूती ही असली मजबूती होती है जैसे सलूजा गोल्ड टीम्टी सरिया क्योंकि सिर्फ यही है 24 गैरेट गोल की तरहे असली स्टील से बना जो दे आपके निर्मार को बेमिसाल मजबूती अंदर से सेवान में ताबरतोड हुए गोली बारी से दो इवक गंभीर रुप से घायल हो गए हैं गोली की आवाज सुनते ही आफरा तफरी मच गई घटना के संबन में बताया जाता है कि सेवान सहर के नगर थाना छितर इस्थित राम राज मोड के पास हनुमान चाय दुकान के समीब कुछ लड़कों में किसी बात को लेकर कहा सुनी हो गई देखते ही देखते एक गुट ने दूसरे गुट पर ताबरतोर फाइरिंग सुलू कर दिया जिसमें दो युवकों को गोली लग गई गोली लगने से दोनों युवक गंभी रुप से घायल होकर गिर गए दूसरे गुट के अपरादी हथियार लहराते हुए असानी से फरार हो गए आस पास के लोगों की मदद से घायलों को इलाज हेतु सिवान सदर अस्पताल में भरती कराये गया जहां दोनों की इस्तिती नाजुक बनी हुई है घायलों की पाचान सिवान नगर थाना छेतर के दखिन टोला निवासी स्वर्गिया अली अकबर का पुत्र रहान सेख एवं बढ़रिया थाना छेतर के पुरानी बजार निवासी समीर अमद के पुत्र मुहंबत कैप के रूप में हुई है बतादे की कैप बढ़रिया कराने वाला है सिवान के कागजी मुहला में अपने रिस्तिदार की यहां रहता है जिले में आय दिन गोली बारी की घटना को अपरादी बेखोप अंजाम दे रहे हैं पिछले दस दिन के अंदर जिले में गोली बारी की चोथी घटना है फिलाल घटना की सुचना मिलते ही सिवान सदर SDPO अजे कुमार सिंग और नगर थाना अध्यक सुदर्चन राम सदर अस्पताल पहुँचे घायलों से मुलाकात की मामले की जांच की तो बड़ी कबर आप पिहार न्यूज एक्सप्रेस पर देख रहे हैं जहां सेवान में ताबर तोड हुए गोली बारी से दो इवक गंभीर रुप से घायलों गए हैं गोली की आवाज सुनते ही आफरा तफरी मज गई घटना के संबन में बताया जाता है कि सेवान सहर के नगर थाना छितर इस् तोर फाइरिंग सुनू कर दिया जिसमें दो इवकों को गोली लग गई गोली लगने से दोनों इवक गंभीर रुप से घायल होकर गिर गएं दूसरे गुट के अपरादी हत्यार लहराते हुए असानी से फरार हो गए आस पास के लोगों की मदद से घायलों को इलाज सिवान सदर अस्पताल में भरती कराये गया जहां दोनों की इस्तिती नाजुक बनी हुई है घायलों की पाचान सिवान नगर थाना छेतर के दखिन टोला निवासी स्वर्य अली अकबर का पुत्र रहान सेख एवं बढ़रिया थाना छेतर के पुरानी बजार निवासी समी अमत के पुत्र मुहंबत कैप के रुप में हुई है बतादे की कैप बढ़रिया कराने वाला है सिवान के कागजी मुहला में अपने रिष्तिदार के यहां रहता है जिले में आय दिन गोलिबारी की घटना को अपरादी बेखोप अंजाम दे रहे हैं पिछले दस दिन के अ मुझे घायलों से मुलाकात की मामले की जांच की अधिया गड़ जगड़ाव कर रहते हैं और एक अद्ब की जो लगा है और रहान दक्रिद दुरा अगरे इसका चार गोली चला आए इसे कितना गोली आपको लगा है एक गोली मेरे को लगा है एक गोली उसके लगा है दू गोली हवा में दाया है करताय कि आया दिन वहां के पुनते हैं कि हंगामा होता है मारे सब्कार अधे में को एक आत्मिक नहींन नहीं बहुत लड़का को माहां के पकड़ पकड़ गया है Sorry पर नासन कुछ नहीं करती है कि एक चोटे का भतीजा संभाबू का लिकाई है जो गोली चलवाया है इसमें तीन चार लड़का है से में देखे हैं आप को चला है अंदाजनी ने बोल देखा है